Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं एगलेस डोनट्स। एगलेस डोनट्स बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है 250 ग्राम मैदा, 5 ग्राम नमक, 10 ग्राम Instant dry yeast, 25 ग्राम शक्कर, 80 ml दूध, 45 ml पानी, 20 ग्राम Unsalted butter. हमने थोड़ा एक्स्ट्रा पानी लिया है, अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हम इसे यूज़ करेंगे। सबसे पहले हमने जो दूध लिया था उसमें हम जो पानी लिए थे वो मिला देंगे और इसे कोने में रख देंगे। फ्रेंड्स, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेबलस्पून का मेजरमेंट भी लिखा है, अगर आपको रेफ़र करना है तो आप उसे रेफ़र कर सकते हैं। हमने जो मैदा लिया था उसे हम हमारे वर्किंग सरफेस पे डाल देंगे। वर्किंग सरफेस पे डालने के बाद हम इसमें एक होल बना देंगे। होल बनाने के बाद हमने जो Instant dry yeast लिया था उसे हम इसमें डाल देंगे। Instant dry yeast डालने के बाद हमने जो शक्कर लिया था वो हम डाल देंगे। शक्कर डालने के बाद हमने जो दूध और पानी का मिक्सचर बनाया था वो हम इसमें डाल के मिक्स करना स्टार्ट कर देंगे। हम मिक्स करते रहेंगे। जब आप मिक्स करेंगे तो देखेंगे आप इसमें कि हल्के हल्के से बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं। बबल्स आ रहे हैं यानी हमारा जो ईस्ट है वो एक्टिव हो रहा है। हमें इसे ऐसे ही एक से दो मिनट तक मिक्स करते रहना है। उसके बाद हमारा जो स्क्रेपर है वो लेके हम जो हमारा आटा है वो नीट करना स्टार्ट कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम आटे को ये मिक्सचर में मिक्स करते रहेंगे। ऐसे ही हमें इसे अभी अच्छे से मिक्स करते रहना है। मिक्स करते टाइम हमारा जो दूध और पानी वाला लिक्विड था वो हम इसमें डाल के इसका एक अच्छा सा डो बना देंगे। हमारा डो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें नमक डाल के दो से तीन मिनट तक इसे नीट कर लेंगे। इसमें थोड़ी सी मेहनत लगेगी, ऐसे ही हमें आगे पीछे करते हुए हमारे डो को अच्छे से नीट करना है। नीट करते रहना है। अभी आप देख सकते हैं कि जो हमारा डो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अभी हम बटर ले लेंगे। बटर को हमारे वर्किंग सरफेस पे निकाल देंगे और ऐसे उसे मेल्ट करना स्टार्ट कर देंगे। थोड़ा थोड़ा करते हुए हम हमारा जो डो है उसे बटर के साथ मिक्स करके नीट करना स्टार्ट कर लेंगे। बटर को अच्छे से हमारे डो के साथ मिक्स कर लेंगे और ये जब तक बराबर से मिक्स नहीं हो जाता हमें इसे ऐसे ही गूंद लेना है।
आप देख सकते हैं कि बटर हमारे डो के साथ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इनके छः पीसेस कर लेंगे। अभी डो का एक पीस उठा लेंगे और उसे ऐसे ही हमें गोल करते रहना है। हम गोल तब तक करते रहेंगे जब तक इनका ऊपर का सरफेस जो है वो स्मूथ नहीं हो जाता। ऐसे ही हमें इसे पीछे से टक करते रहना है और इसे अच्छे से स्मूथ करना है। आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से स्मूथ हो चुका है। अभी हम इसे हमारे बेकिंग ट्रे पे रख देंगे। बेकिंग ट्रे पे मैंने पहले से बटर पेपर लाइन करके रखा था। सभी डो बॉल्स को हम बेकिंग ट्रे पे रख के बेकिंग ट्रे को क्लीन रैप कर देंगे। बेकिंग ट्रे को क्लीन रैप करने के बाद हम इसे गर्म जगह पे 30 टू 45 मिनट्स तक रख देंगे, जब तक ये डबल इन साइज़ नहीं हो जाते। अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सूखा मैदा लिया है, उसके साथ ही मैंने एक नोज़ल लिया है। अगर आपके पास नोज़ल नहीं है तो आप कोई भी राउंड चीज़ से इसमें होल कर सकते हैं। अभी हम हमारा जो क्लीन रैप है उसे ट्रे पे से हटा देंगे। ट्रे पे से क्लीन रैप हटा देने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा जो हर एक डो बॉल है वो बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। अभी हमने जो नोज़ल लिया था उसे हम फ्लावर के अंदर यानी मैदा में डिप करके हर एक डो बॉल के अंदर होल कर देंगे। अगर आप ये स्टेप नहीं करना चाहते हैं और ऐसे ही डोनट्स को बिना होल के बनाना चाहते हैं तो आप वैसे भी उसे बना सकते हैं। मैंने सारे डोनट्स में होल कर दिया है सिवाय एक के, क्योंकि मैं इसे एमओडी स्टाइल वाला डोनट बनाऊंगी। ट्रे को मैंने क्लीन रैप कर दिया है। अब इस ट्रे को मैं कोने में 10 से 15 मिनट तक छोड़ दूंगी। 10 से 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि ये थोड़े और फ्लफ़ी हो गए हैं। अभी हम कढ़ाई में तेल लेंगे और तेल को गरम करेंगे। हमारा तेल जो है वो गर्म हो चुका है। अब हम हमारा जो गैस का फ्लेम है वो लो कर देंगे। गैस का फ्लेम लो करने के बाद हम इसमें अभी एक या दो पीस डोनट का डाल के फ्राई करेंगे। मैंने एक पीस डोनट का डाल दिया है। अभी गैस का फ्लेम मीडियम करके मैंने दूसरा पीस डाल दिया है। अभी हम इसे टर्न करते हुए फ्राई करेंगे ताकि ये दोनों साइड से बराबर से फ्राई हो जाए। आप देख सकते हैं कि हमारा जो डोनट है वो अच्छे से ब्राउन होने लगा है। ऐसे ही हमें इसे टर्न करते हुए फ्राई करते रहना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन इन कलर ना हो जाए।
आप देख सकते हैं कि जो हमारा डोनट है वो अच्छे से दोनों साइड से फ्राई हो चुका है। अभी हम हमारा जो गैस का फ्लेम है उसे लो कर देंगे। गैस का फ्लेम लो करने के बाद हमारे डोनट्स को हम पेपर टॉवल के ऊपर निकाल देंगे। अभी हम हमारा एमओडी स्टाइल वाला डोनट को फ्राई कर देंगे। ये वाले डोनट को भी डालने के बाद हमें इसे घुमाते हुए अच्छे से फ्राई करना है, जब तक इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितने अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे अभी हम किचन टॉवल पे निकाल देंगे। हमारे सारे डोनट्स को हमने किचन टॉवल पे निकाल दिया है। आप देख सकते हैं कि ये कितने फ्लफ़ी और इन पे अच्छा सा सुनहरा रंग आया है और हमारा जो डोनट्स है वो रेडी हो गया है। मेरे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि आप इसे कैसे डेकोरेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये अंदर से बहुत ही फ्लफ़ी बना है, आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।